प्रिय विद्यार्थियों, वार्षिक मूल्यांकन हेतु अभ्यास प्रश्न पत्र कक्षा 8वीं विषय हिंदी विशिष्ट का सेम्पल पेपर 2 है। प्रश्नों की कुल संख्या है 12.90, समय 3 घंटे। निर्देश: सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। प्रश्न 1, सही विकल्प का चयन कर लिखिए। पहला है, तानसेन के गुरु थे बैजू बावरा, स्वामी हरिदास, राजा मानसिंह, विष्णु दिगंबर पलुस्कर। नंबर 2, वर दे कविता के रचनाकार हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, गिरधर, मीराबाई। नंबर 3 है, अभिमान में उपसर्ग है अभि, अ, मान, न। चौथा है, आर्यों के प्राचीन ग्रंथ हैं वेद, पुराण, दर्शन, उपनिषद। नंबर 5, नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना हुई सन 1910 में, सन 1912 में, सन 1914 में, सन 1916 में। प्रश्न नंबर 2, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। महेश्वर को सूर्यवंश के राजा खालिस्तान ने बसाया था। चरण तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप खालिस्तान है। 9 पर खालिस्तान स्वर दे, प्रार्थना खालिस्तान की पुकार है। प्रश्न नंबर 3, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। पहला है, कुमार गंधर्व का वास्तविक नाम क्या था? नंबर 2, धर्मस्थ के 2 पहिए कौन कौन से हैं? नंबर 3, उपमा अलंकार के 4 अंग कौन कौन से हैं? नंबर 4, विभत्स रस का स्थायी भाव लिखिए। नंबर 5, राजपुत्र में कौन सा समास है? नंबर 6, सूक्ष्म ध्यान किसे कहते हैं? प्रश्न नंबर 4, लघुत्तरी प्रश्न। पहला है, डॉक्टर गौर को भामाशाह क्यों कहा गया है? नंबर 2, अ, उपकार मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। ब, करुण रस का स्थायी भाव लिखिए। स, आंखों का तारा मुहावरे का प्रयोग करते हुए एक वाक्य लिखिए। द, परोपकार शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। ई, ता प्रत्यय लगाकर एक शब्द बनाइए। फ, छंद किसे कहते हैं? तीसरा है, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आज के विद्यार्थियों को स्वावलंबी बनना चाहिए। इसी के बल पर वह निर्धनता के अभिशाप से बचकर अपनी शिक्षा को पूर्ण कर सकते हैं। अधिकांश धनवान बच्चे इस गुण से वंचित रहते हैं। उन्हें उदरपूर्ति के लिए पैतृक संपत्ति मिल जाती है, इसलिए वे श्रम से कतराते हैं। स्वावलंबी मानव ही राष्ट्र और समाज का कल्याण कर सकता है। गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। स्वावलंबी बनने से लाभ लिखिए।
प्रश्न नंबर 5, डॉक्टर चंद्रा सामान्य जनों से किन किन बातों में भिन्न थी अथवा गोवर्ण राजा के पास क्यों आया था? प्रश्न नंबर 6, मीरा की भक्ति भावना पर अपने विचार लिखिए अथवा चित्तौड़ का जौहर क्यों प्रसिद्ध है? प्रश्न नंबर 7, भ्रामरी प्राणायाम करने की विधि लिखिए अथवा शतावधानी व्यक्ति कौन कहलाते हैं? प्रश्न नंबर 8, अपने पिताजी को पत्र लिखिए जिसमें अपनी पढ़ाई की जानकारी दी गई हो अथवा प्रधानाध्यापक को शाला त्याग प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए प्रार्थना पत्र लिखिए। प्रश्न नंबर 9, निम्नलिखित गद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। सुख का एक द्वार बंद होने पर तुरंत दूसरा द्वार खुल जाता है, लेकिन कई बार हम उस बंद द्वार की ओर इतनी तल्लीनता से ताकते रहते हैं कि हमारे लिए जो द्वार खोल दिया गया है हम उसे देख नहीं पाते। अथवा हिमालय की अथवा बर्फीली चोटियों पर नजर डालिए, वे छल रही हैं, गल रही हैं, एक सफेदी यहाँ भी है जो गलती नहीं है, ढलती नहीं है। नर्मदा चाहे कितनी मरमर करे किंतु वह मरती नहीं है। शताब्दियों ने इसे अमर ही देखा है, इसे अमर ही रहेगी। प्रश्न नंबर 10, निम्नलिखित पद्यांश के संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। रणभेरी सुन सुन विदा विदा, जब सैनिक पुलक रहे होंगे, हाथों में कुमकुल थाल लिए, जलकण कुछ ढुलक रहे होंगे, कर्तव्य प्रेम की उलझन में पथ भूल न जाना पथिक कहीं। अथवा मेरो मन अनत कहाँ सुख पावे, जैसी उड़ी जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे, कमल नैन को छाड़ी महातम और देव को ध्यावे, परम गंग को छाड़ी पियासो दुर्मति कूप खनावे, जिही मधुकर अंबुज रस चाख्यो क्यों करिवुल्ल फल पावे, सूरदास प्रभु कामधेनु तजी छेरी कौन दुहावे। प्रश्न नंबर 11, याचक और दाता अथवा नन्ना सत्याग्रही में से किसी एक कहानी का सारांश लिखिए। प्रश्न नंबर 12, निम्नलिखित में से किसी भी एक पर लगभग 150 शब्दों में निबंध लिखिए। वृक्षारोपण, कोई त्योहार, स्वच्छता अभियान, विज्ञान के चमत्कार। आपने देखा ये वार्षिक मूल्यांकन हेतु अभ्यास प्रश्न पत्र कक्षा 8वीं विषय हिंदी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। ये सेम्पल पेपर 2 था।